यदा यदा ही धर्मश्य कलाने भौती भारत अभ्युद्धानम धर्मश्य तदाक्मानम स्जाम्यम सुकृत शिरोमडी लीला उचोत्तम रादिती कलाधर भगवान श्रेक्रिष्न जब माभारत के समरांगण में खड़े होकर मोहकुल अर्जुन को यह बात कह रहे थे तबी धर्म और राजनीती का द्वैट गीता के अद्वैट में समा चुका था स्लोकार्थ कुछ यू था कि जब जब धर्म की हानी होगी मैं राज्ट के अभ्यूत्धान के लिए जन्म लूँगा इश्वर्त का पूर्ण जन्म भी जहां धर्म के उठ्थान के लिए होता है उस भारत भूमी की लानीती भी धर्म की अंगामी हो जाती है नबशकार में बरुलकौाण मिश्रा विशय लानीती का धर्म और धर्म की लानीती की परिपेख्ष पे अपना मत रखने जारा मौदयास से कई वर्षों पूर्व जब विश्व की तमाम समकाली इंचपटाओं का जन्म नहीं हुआ था तब अकंड़ आरिबटकर सपन देखने वाले भारती संस्कृति के मनीशिनायक अचारिप चाड़क के हैं अचारिप चाड़क के से विद्वस सभा में प्रष्ट पूछा गया कि राजनीती क्या है तब चाड़क के कहते हैं कि धर्म से धर्म की ओर ले जाने वाली असत्यशे सत्का परचे कराने वाली अंदकार से प्रकास क्यों ले जाने वाली और मृत्यू से अमरतर तक ले जाने वाली संचीवनी ही राजनीती कहलाती है मौधे 10 हजार साल की सनादन संस्क्रिती में सदैव राजनीती का धर्म रहा राजनीती में धर्म धर्म मजबूत रहा ताकि राजा आराचारी ना हो, ताकि राजा दुराचारी ना हो, महोदे हमारा तीद गवा है, हमारा इस साक्षी है कि जब शाशक धार्मिक होता है, तब इतिहास पुरह जीवन्त होता है, इसका जीवन्त धाराना देख सकते हैं, दोस्तों भारत एक धर्प्रधान देश है, भारत का प्राण ही धर्म है हम बगैर धर्म के भारत की संकल्पना ही नहीं कर सकते एक भारती जब सुपह सो करुपता है तो सवर्प्रता वह धर्ती माता के पैर पकारता है वे मांनता है कि कश्मीर क्कन्यकुमारी तक और सोंगरान की नहीं बलकि जीता जाकता राश्तुर्ण्स हैं, तेवभूमी है यह। इस भूमी में कितने ही महापुरूस। कितने ही धर्मों और संफ्रदाई के पहुपर जन्मे और यही माटी में बिलिल हो गए। हमने पहाडों को पूजा, हमने पेनों को पूजा, हमने नदियों को पूजा, हमने पसूं को पूजा, हमने गंकर-गंकर में संकर को पूजा, हमने जब भी जए भोष लगाए, तो धर्म की जए हो, अधर्म का विनास हो, प्राणियों में सद्बाव नहों, विश्व के कल्या लाजनीति को हẻरम अंट ४ महोदे आज मैं सबनने किपता है कि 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 किसी भी कि समाज कर धार्मिक 튀ड़ी भारत में दर्लम्र ध्यानम करता राजनीति को धर्म से रख नहीं कर सकते भारती राणीति धर्म निप्ष होई नहीं सकती और यही कार्थ था कि भारती सविधान के उद्धेशिका में सेप्रज़ब का हिंदी नुवाद धर्म बेच्षता में नहीं चाहिए कि कौर कश्मीरी पंडितों कंदर संगहार होता र देशिका τι रहे राम्वक्तों पर नियर्त्य रामवक्तlang भोलियां चलाए जाए गुज्राद के गोद्रा में ट्रैन और बसों में नियर्त्य लोगों को मवासूम लोगों को फूख दिया जाए और आज का आदमी मजबी हमचburse चूले की लपनने के महießटा हो तो उस्तरकार आज हमें बदलाव के उशक्ता है वे बदलाव हमें खुछ से नाने के उशक्ता है जिस दिन हम इंदू-मुस्लिम, सीख, इसाई, यादो, ब्रामाण और राग्पूत की एनेता ना चुटकर इस देश की नेता चुनेंगे जिस दिन हम धर्म और जाकी के नाम पर बटेंगे नहीं, दंगें नहीं करेंगे जिस दिन हम जोर्षुट के टकल में शंगर शमारा नारा होगा जिस दिन हम इस देश के उख्माराँ से सीना ठोकर कहेंगे कि जो आज साहिवे मसराद है कल नहीं होंगे कि रायदार है जाकि मकान खोड़ी है सभी का खून है सामें इस मिट्टी में किसी के बाप का इजुस्काल खोड़ी है समझाकर नहीं माईनों में तब दाकारम हिस्तिती बतलेंगे और तबी हम परंगे भवन ने तुम्हें तत्रास्टम समर्था भुवत्वार निसाते विशम के वाफ़े को साथतक करते हुए भालत को फिर से सोने की चलिया के रूप नहीं अभी तो विश्व का नाथ विश्वनाथ के पत्वर आगू करेंगे और पूरी दुनिया को ये बतलाएंगे कि रोम युनान मिश्र मिट गए जहां से अब तक मगर बाकी है नाम और निशा हमारा कुछ बात है कि मिटती हस्ती नहीं हमारी सध्यों रहाए दुश्वन दोरे जहां हमारा बौदे धर्म की रागनीती का उधारा अलग तमाम देखनों को मिल सकता है 1947 में बढ़ता हिंदुस्तान और पाकिस्तान इसी का उधारान है 1930 में चर्मनी अभी का इस्राइल 1929 का जिम बॉंबे या उधारान एक किस पकार धर्म और रागनीती को मिला देते हैं तो किस पकार ऐसी सिधी बंती है जो देश पेले आनिकारक होती है धर्म हमारे लिए जीवन जीने की संस्रिती नहीं बल्कि हमारे सक्त का दर्शन कर안े वाली एक औधारना है जिने हमे जीवन में औधारने के उशकता है हुआ है नोय थिर्म कि यह सकते की मतल नहीं कि तभी के साथ उस भारत की इसथाबना कर पाएंगे यृष्व भारत का सुपन हमारे महापूसों ने देखा था, हमारे सुपता से नानियों ने देखा था, जय है जय भारत